हेलो नमस्कार, स्वागत है आप सभी का किसान भाई आपके अपने the knowledge Guru के से यूट्यूब चैनल पर। किसान भाई बता दें कि गेहूं किसानों के लिए बड़ी खुशखबरी आ गई है। अब गेहूं के भाव में बड़ी तेज़ी दर्ज की जा सकती है क्योंकि किसान कर रहे हैं स्टॉक। क्यों कर रहे हैं स्टॉक, इसलिए हम इस वीडियो में बताएंगे क्या है पूरी अपडेट, क्या है पूरी बड़ी खबर, किसानों के लिए क्या है खुशखबरी। अगर आप रोज़ गेहूं की ताज़ा भाव तेज़ी मंदी रिपोर्ट सबसे पहले पाना चाहते हैं तो भी आप इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें और वीडियो पर प्यार से लाइक कर दें, वीडियो को शेयर ज़रूर क्या करें। शुरू करते हैं वीडियो को। तो गेहूं के बढ़ सकते हैं दाम मंडी में लाने के बजाय क्यों किसानों ने किया है स्टॉक। तो गेहूं का उत्पादन घटने की वजह से मंडियों में गेहूं की आवक 20 से 30 प्रतिशत कम रहने की आशंका जताई जा रही है, लेकिन गेहूं कटाई का काम पूरा होने के बाद वहीं बावजूद जिले भर की बात करें जिन जिले की मंडियों में और खरीद केंद्रों पर करीब इकतालीस लाख क्विंटल गेहूं की ही खरीद हो पाई है। पिछले साल बहत्तर लाख क्विंटल से ज़्यादा गेहूं मंडियों में पहुंचा था। अब बहुत कम किसान ही थोड़ा बहुत गेहूं लेकर मंडी आ रहे हैं। हालांकि मंडियों में बड़े बड़े गेहूं के ढेर लगे हुए हैं जो किसानों से धर्म कांटे का तोल करवा करके आड़तियों ने अपनी दुकानों के आगे डलवाए हुए हैं। आड़ती मार्केट में गेहूं के भाव में तेज़ी आने के इंतज़ार में हैं। किसानों का मानना है कि गेहूं के दाम अभी और बढ़ सकते हैं। वहीं किसानों से प्राइवेट डीलर्स ने समर्थन मूल्य से 10 से 15 रुपए प्रति क्विंटल ज़्यादा भाव गेहूं खरीदा है। और बता दें कि किसानों को भरोसा दिया गया है कि अगर सरकार गेहूं पर बोनस देती है तो वह बढ़ी हुई राशि भी उन्हें ही दी जाएगी। बहुत से किसानों ने घर पर ही गेहूं का स्टॉक किया हुआ है। ऐसे में 50 लाख क्विंटल से भी कम गेहूं की आवक रह सकती है। बगैर मार्केट फीस के कहीं गेहूं प्रदेश से बाहर तो नहीं जा रहा है। इसकी निगरानी के लिए पंजाब बॉर्डर पर दो जगहों पर भी नाके लगाए गए हैं। वहीं बुधवार को पिल्लूखेड़ा क्षेत्र में एक मिल में बत्तीस सौ दस क्विंटल गेहूं का स्टॉक और बगैर मार्केट फीस के मिला। जिले भर में आड़ती और प्राइवेट डीलर्स द्वारा भी गेहूं का स्टॉक किया जा रहा है। तो यहाँ पर किसानों को अब यहाँ पर डर है कि अब गेहूं के भाव बढ़ेंगे, इसलिए वो मंडियों में गेहूं नहीं ला रहे हैं। और यहाँ पर सरकार बोल चुकी है जो एमएसपी रेट है उसी पर खरीदी जाएगी। लेकिन जो ज़िले भर की बात करें यहाँ पर बहत्तर लाख टन पिछली बार आने की उम्मीद थी, लेकिन अभी इस बार चालीस लाख टन ही पहुंचा है। इसलिए यहाँ पर जो गेहूं है वो किसान स्टॉक कर रहे हैं। तो आने वाले दिनों में किसानों को भाव अच्छे मिलेंगे, इसलिए स्टॉक कर रहे हैं। बड़ी खबर है। इस वीडियो में इतनी जानकारी, धन्यवाद।